मायूस मत होना जिंद्की से, किसी भी बक्त तेरा नाम बन सकता है, अगर दिल में हो आग और होंसले हो गुलंद तो अख़वार बेजने वाला भी कलाम बन सकता है यदि कोई तुम्हें reject करता है तो दुखी मत होना लोग अक्सर महेंगी चीजों को reject कर देते हैं और सस्ती चीजों को पसंद करते हैं अगर आप रेत पर अपने कदमों के निसान छोड़ना चाहते हैं तो एक ही उपा है कदम पीछे मत खीचना कठिनाई का मतलब असंभव नहीं है इसका सीधा सा मतलब है कि आपको कड़ी मेनत करने होगी सभी पक्षी बारिश से बचने के लिए आसरे ढूरते हैं लेकिन बाज बादलों से उपर उड़कर अपने आपको बारिश से बचा लेता है सपना वो नहीं होता जो आप नीद में देखते हैं सपना तो वो होता है जो आपको सोने ही नहीं देता आप अपना भवश्य नहीं बदल सकते लेकिन अपनी आदते जरूर बदल सकते हैं और निश्चित रूप से आपकी आदते आपका भवश्य बदल देगे जिस दिन आपका सिगनेचर पोटोग्राफ में बदल जाए, मान लीजिए आप काम्याब हो गए सफल व्यक्ति वो होते हैं जो अपने सपनों को सच करने के लिए जोकिम उठाने से नहीं डड़ते अगर तुम सूरज की तरह चमकना चाते हो तो पहले सूरज की तरह चलना सीखो धीरे धीरे ही सही लेकिन हमेशा चलते रहे क्योंकि एक समय के बाद ठैरा हुआ पानी भी सड़ने लगता है इस वर केवल उन लोगों की मदद करता है जो कड़ी मेहनत करते हैं यह सिर्दान्त बहुत ही इसपष्ट है मनुष्च को जीवन में कटनाईयों की आवश्चकता होती है जोकि सफलता का आनंद लेने के लिए यह आवश्चक है आपकी सफलता के रास्ते में जितनी मुश्किले आएंगी सफलता पाने पर आपको उतनी ही ज्यादा खुसी मिलेगी जब दिमाग कमजोर होता है परिस्तितिया समश्य बन जाती है जब दिमाग इस्थिर होता है तब परिस्तितिया चनोती बन जाती है लेकिन जब दिमाग मजबूत होता है तब परिस्तितिया अफसर वन जाती है अकेले चलना सीखलो जरूरी नहीं जो आज तुमारे साथ है वो कल भी तुमारे साथ हो पत जड़ हुए विना पेडों पर नए पत्ते नहीं आते कठिनाई और संगर से सहे विना अच्छे दिन नहीं आते अपने मिसन में काम्याब होने के लिए आपको अपने लक्ष के प्रती एक चित और निष्टावान होना पड़ेगा जीवन में कठिनाईयां हमें परवाद करने के लिए नहीं आती बलकि यह हमारी चुपी हुई सामर्थ और सक्तियों को बाहर निकालने में हमारी मदद करती है कठिनाईयों को यह जान लेने दो कि आप उससे भी ज़्यादा कठिन हो अगर सफल होने का हमारा इरादा काफी मजबूत होगा तो नाकामी हम पर हाभी नहीं हो सकती ब्रक्ष में प्रती दिन पानी देना होता है लेकिन फल मौसम के अनुसार ही आते हैं इसलिए जीवन में देरिये रखे क्योगी हर काम समय पर ही होता है कामयाव इंसान खुस हो नहोगा परन्तु खुस रहने बाला इंसान जरूर कामयाव होता है यह मस सोचो कि मुझसे नहीं हो पाएगा बलकि यह सोचो कि मेरे अलावा कौन कर पाएगा अंत में मैं नंदू सैनी इतना ही कहूंगा कि ज़ग तक सफलता ना मिले कौसिस करते रहे और रोजाना कुछ ना कुछ नया सीखते रहे